आपके सामने में देख सकते हैं, कहता है न्यूमोथोरैक्स एक जटिल अवस्था है जिसका लक्षण है। आप लोग को पता होगा एक होता है निमोनिया, ठीक है ना, निमोनिया से ही न्यूमोथोरैक्स बना है, ठीक है। यह एक जटिल अवस्था है जिसका लक्षण है। देखिए न्यूमोथोरैक्स में होता यह है कि न्यूमो और थोरेक्स, थोरेक्स यह जो है आपके छाती से रिलेटेड है, न्यूमो जो है फेफड़ा से रिलेटेड है। अब होता यह है कि जो फेफड़ा, जैसे मानिए ये फेफड़ा है हमारा, ये फेफड़ा है, ठीक है, फेफड़ा के चारों साइड से एक स्पेस होता है, कवर होता है, जिसको हम लोग प्लूरा कहते हैं, फेफड़ा को ढकता है। अब मान के किसी कारण से यह फेफड़ा जो है सिकुड़ जाता है, मान के पहले इतना तक था लेकिन सिकुड़ के अब इतना पर आ जाएगा, ठीक है, इतना ही अब फेफड़ा बचेगा, तो ये सब स्पेस हो जाएगा इसका, यह सब फेफड़ा का प्लूरा का स्पेस हो जाएगा, तो इसमें हवा भर जाता है ना, तो इसी को जो है न्यूमोथोरैक्स कहा जाता है, ठीक है। तो यही है air collection in pleural space, मतलब जो प्लूरल स्पेस होता है फेफड़ा और प्लूरा के बीच में, उसमें हवा भर जाना ही न्यूमोथोरैक्स कहलाता है, ठीक है। Water collection in pleural space, pleural space में अगर वाटर यानी जल का जमाव हो जाता है तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, प्लूरल इफ्यूजन कहते हैं, तरल पदार्थ भर जाने को, ठीक है, प्लूरल इफ्यूजन। पस भर जाएगा तो उसे एम्पाइमा कहते हैं, ठीक है ना, पस भरने को एम्पाइमा कहते हैं। तो ये सब चीज़ें जो है, और blood collection in pleural space, blood अगर कलेक्ट हो जाएगा वहाँ पे, हवा के जगह पर अगर ब्लड आ जाएगा तो उसे हम लोग हेमोथोरैक्स कहते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। ये सब बहुत अच्छा अच्छा प्रश्न है, बहुत अच्छे अच्छे प्रश्न यहाँ पे आता भी है। दूसरा है, कहता है पैराप्लेजिया का अर्थ क्या है। देखिए एक होता है क्वाड्रीप्लेजिया, क्वाड्रीप्लेजिया जो होता है वो आपके शरीर के चारों अंग में पैरालिसिस होने को क्वाड्रीप्लेजिया कहते हैं, ठीक है। पैराप्लेजिया का मतलब होता है कि शरीर के निचले हिस्से में जो है आपको पैरालिसिस होना, ठीक है। पैरालिसिस के मतलब समझ रहे हैं कि शरीर के किसी भी अंग में अगर पैरालिसिस हो जाता है तो वह अंग जो है काम करना बंद कर देता है, तो वही जो है पैराप्लेजिया। पैराप्लेजिया होता है शरीर के निचले हिस्से यानी कमर से नीचे जो अंग होते हैं उसमें जो है पैरालिसिस होना पैराप्लेजिया। हेमीप्लेजिया का मतलब होता है कि आधे शरीर में जो है पैरालिसिस होना यानी लकवा होना। आधे शरीर का मतलब जैसे यह हेड है, यह बॉडी है, ठीक है, और यह हाथ है, यह भी हाथ है, तो इधर भी ये, ये बॉडी रहता है, तो मान गए सिर से लेकर और बॉडी के इस हिस्से में पैरालिसिस हो जाएगा और इधर ठीक रहेगा, तो इसी को हम लोग हेमीप्लेजिया कहते हैं, ठीक है। पैराप्लेजिया समझ गए, क्वाड्रीप्लेजिया भी समझ गए। चलिए आगे चलते हैं। कहता है नॉर्मल सलाइन है, नॉर्मल सलाइन यानी एन एस, एन एस को हम लोग नॉर्मल सलाइन कहते हैं। इसमें हल्का फुल्का जो है आपको नॉर्मल सलाइन में क्लोराइड भी होता है, नमक मिला होता है एन ए सी एल, और शुद्ध जल होता है, ठीक है। नॉर्मल सलाइन, नॉर्मल सलाइन एक प्रकार का आइसोटोनिक सॉल्यूशन होता है। कौन सा? आइसोटोनिक सॉल्यूशन होता है एन एस, याद रखिएगा, ठीक है। आगे चलते हैं, चौथा नंबर का है प्लूरल कैविटी के पस होना क्या कहलाता है? यही है, पस होने को हम लोग एम्पाइमा कहते हैं। देखिए प्लूरल कैविटी में अगर पस भर जाएगा, मवाद भर जाएगा तो उसे एम्पाइमा कहेंगे, ठीक है। यहीं पर अगर प्लूरल कैविटी में हवा भर जाएगा तो उसे जो है हम लोग क्या कहते हैं, हेमो न्यूमो न्यूमोथोरैक्स कहते हैं, ऊपर में पढ़े हैं। और अगर जो एल्वोली होता है ना, फेफड़ा के अंदर, फेफड़ा के अंदर आपका जो एल्वोली होता है, छोटे छोटे हवा का जो गुच्छा होता है, इसमें हवा भर जाने को, इस एल्वोली में हवा को भर जाने को और फिर हवा नहीं निकल पाता है तो उसी को एम्फाइसेमा कहते हैं, ठीक है। एल्वोली में हवा भरना, प्लूरा के एल्वोली में हवा भरना एम्फाइसमा कहलाता है, ठीक है। और एम्पाइमा कहलाता है प्लूरल कैविटी में पस भरना, तो दोनों याद रखिएगा। पांचवा नंबर का प्रश्न है, बहुत शानदार है। निम्न विकार में सीरम बिलीरुबिन स्तर बढ़ा हुआ पाया जाता है। मतलब कहता है कि कौन से समस्या में, कौन से बीमारी में जो सीरम होता है, ब्लड में ही सीरम पाया जाता है, उसमें एक बिलीरुबिन होता है, अगर यह ब्लड में बढ़ जाता है तो क्या होता है? तो आपको पता है अगर ब्लड में सीरम का बिलीरुबिन का मात्रा अगर बढ़ जाता है तो उसको क्या होता है, जॉन्डिस होता है, ठीक है, पेशेंट में जॉन्डिस होता है। हाइपरटेंशन कब होता है? जब व्यक्ति सोडियम का मात्रा अधिक ले लेता है, ठीक है, सोडियम का मात्रा भोजन में ज़्यादा हो जाता है तो हाइपरटेंशन हो जाता है, ठीक है। एक्यूट रीनल फेलुअर होता है, जो किडनी फेल कर जाता है अचानक से, और गल स्टोन होता है, तो जॉन्डिस राइट आंसर। एंटासिड का क्या कार्य है? एंटासिड का कार्य होता है my dear antacid, ठीक है ना। एंटासिड का काम होता है कि यह आपके आमाशय पेट में एसिडिटी को रिफ्लेक्स कम करता है, ठीक है ना, गैस्ट्रिक को यह क्या करता है, कम करता है, ठीक है, तो इसलिए यह आपका एंटासिड राइट आंसर हो जाएगा। सातवां है, कहता है पेप्टिक अल्सर के सबसे कॉमन साइट कौन सा है? मतलब पेप्टिक अल्सर सबसे कॉमन साइट कहाँ पे होता है? तो जो लोग अगर अच्छे से क्लास को मेरे देख रहे हैं तो पेप्टिक अल्सर हम पढ़ा चुके हैं डिटेल में। पेप्टिक अल्सर आप लोग को पता भी होगा, नहीं पता है तो हम थोड़ा सा बता देते हैं। जैसे यहाँ पे हमारा इसोफेगस है, आहार नली है, ठीक है, यहाँ से हमारा आमाशय जो है क्या है, कनेक्ट है, ठीक है, ये आमाशय है, ठीक है, ये आमाशय है, और फिर यहाँ पर यह जो है यहाँ से छोटी आंत जो है हमारा कनेक्ट है यहाँ से, ठीक है, यहाँ पे पाइलोरस वाल्व रहता है यहाँ से, और फिर जो है ये वाला हिस्सा हमारा इतना हिस्सा यह छोटी आंत का है, ये पेट है, ये इसोफेगस है। अब इसोफेगस से लेकर आमाशय से होते हुए ये ड्यूडेनम, छोटी आंत के आगे वाला भाग जिसको ड्यूडेनम कहते हैं, इस वाले यहाँ ड्यूडेनम से लेकर आमाशय से लेकर आहार नाल के किसी हिस्से में अगर छल्ला हो जाता है, म्यूकस मेम्ब्रेन क्षतिग्रस्त होकर वहाँ पे घाव बन जाता है, छल्ला हो जाता है, तो उसी को हम लोग अल्सर कहते हैं, पेप्टिक अल्सर कहते हैं, ठीक है। पेप्टिक अल्सर आप लोगों को पता होगा दो प्रकार के होता है, एक होता है ड्यूडेनल अल्सर, समझ रहे हैं ना, और एक होता है गैस्ट्रिक अल्सर। गैस्ट्रिक अल्सर जो होता है वह आमाशय में होता है, ठीक है, आमाशय से लेकर इसोफेगस तक होता है, और जो ड्यूडेनम अल्सर होता है वह ड्यूडेनम में होता है, ठीक है ना, पता है। तो सबसे कॉमन साइट ड्यूडेनम होता है, तो इसलिए राइट आंसर यही होगा, समझ गए।
आठवां है, कहता है मैकबर्नी पॉइंट पर दर्द निम्न रोग का लक्षण है। अब आप लोग को एक चीज़ पता होना चाहिए, मैकबर्नी साइन जो होता है यह अपेंडिसाइटिस वाले मरीज में देखने को मिलता है। मैकबर्नी जो पॉइंट होता है इसमें अपेंडिसाइटिस के जो मरीज होते हैं उसमें यह दिखाई देता है लक्षण। अब अपेंडिसाइटिस क्या होता है आप लोग को पता है कि अपेंडिक्स में इन्फ्लामेशन होना, चूँकि आइटिस जो होता है वह इन्फ्लामेशन को ही बताता है। इन्फ्लामेशन का मतलब होता है कि जिस भी जगह पर इन्फ्लामेशन होगा वहाँ पर दर्द होगा, सूजन होगा, लालिमा होगा, ठीक है, इचिंग होगा, तो प्रभावित स्थान जो है इन्फ्लामेटेड होता है। अब इन्फ्लामेशन संक्रमण से भी हो सकता है या फिर चोट के कारण भी हो सकता है, ठीक है। तो अपेंडिसाइटिस जो है अपेंडिक्स का इन्फ्लामेशन होता है। इंटेस्टाइनल ऑब्स्ट्रक्शन क्या होता है, तो इंटेस्टाइनल जो ऑब्स्ट्रक्शन होता है आंत में अवरुद्ध होना, ठीक है, तो ये हो गया। पेरिटोनाइटिस होता है, जो पेरिटोनियल कैविटी है उसमें इन्फ्लामेशन होना पेरिटोनाइटिस होता है। तो ये सब चीज़ें अगर वीडियो पूरा देखेंगे तो ही समझ में आएगा, वरना नहीं आएगा, सीधी सी बातें हैं। नौवां है इंसुलिन इंजेक्शन हेतु निम्न रूट द्वारा दिया जाता है। अब आपको पता होना चाहिए जो व्यक्ति को अगर टाइप वन डायबिटीज रहता है, ठीक है ना, डीएम अगर टाइप वन रहता है तो उसको जो है हमेशा जो है इंसुलिन का इंजेक्शन लेना पड़ता है। तो इंसुलिन के इंजेक्शन जो है व्यक्ति को हमेशा समय पर लेना पड़ता है, तो उसके लिए सब क्यूटेनियस मार्ग जो होता है वहाँ से एडमिनिस्ट्रेट किया जाता है इंसुलिन का इंजेक्शन। अब यह जो है फैटी जो होता है ना, यह नाभि, जैसे यहाँ पे नाभि है तो नाभि के आसपास जो है आपके यह इंजेक्शन जो है लगता है, ठीक है, ऊपर नहीं लगता है, ऊपर नहीं लगता, ठीक है, नाभि के साइड या नीचे की तरफ जो है इस साइड पर कुछ दूर हट के लगाया जाता है, एकदम तिरछा लगाया जाता है ताकि जो है ये, ये इंजेक्शन जो है मांस में नहीं जाकर सबक्यूटेनियस में लग जाए, ठीक है। तो यही रूट होता है आपके इंसुलिन का। कहता है पपिलरी डिलेशन, देख लीजिए पपिलरी डिलेशन हेतु प्रयुक्त ड्रग्स कौन सा है, आप लोगों को मैं पढ़ा चुका हूँ। पपिलरी जो, जो पपल्स होता है ना उसमें डिलेशन के लिए कौन सा ड्रग दिया जाता है, तो मैं आपको पहले ही पढ़ा चुका हूँ। माइड्राइटिक्स जो है यह पंपनी को क्या करता है, फैलाने का काम करता है, ठीक है, तो माइड्राइटिक्स सही हो जाता है। ग्यारह है मलेरिया का कारण क्या है, वायरस तो होगा नहीं, बैक्टीरिया तो होगा नहीं, फंगी तो होगा नहीं, तो प्रोटोजोआ जो आपके राइट आंसर होगा। मलेरिया मादा एनोफिलीज मच्छर के काटने से होता है, ठीक है, ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। वायरस यह एक वायरल रोग करता है, बैक्टीरिया या बैक्टीरिया से होने वाला रोग जो है बैक्टीरिया वाला होता है, फंगी जो दाद खाज खुजली होता है वो होता है, ठीक है। बारह नंबर का प्रश्न है, कहता है प्रयोगशाला में जांच हेतु वीडीआरएल निम्न के डायग्नोसिस हेतु किया जाता है। तो आपको पता है वीडीआरएल जो होता है यह आपके वेनरल डिजीज के लिए जो है, वेनरल डिजीज के लिए लेबोरेटरी में लिया जाता है वीडीआरएल। ट्यूबरकुलोसिस के लिए तो होगा नहीं, यह टीबी से रिलेटेड है। ट्रेकोमा आँख का रोग है, यह भी नहीं होगा। कोलेरा जो है आपके आंत का रोग है, यह भी नहीं होगा। तो सिफिलिस जो है यौन रोग है और यौन रोग के लिए वीडीआरएल टेस्ट जो है किया जाता है, ठीक है, याद रखिएगा।
आगे चलते हैं, तेरह नंबर है, कहता है रूमेटिक फीवर से प्रभावित अंग कौन सा है। तो my dear, मैं ये भी आप लोग को पढ़ा चुका हूँ कि रूमेटिक फीवर जो होता है वह आपके हार्ट को प्रभावित करता है, ज्वाइंट हड्डी में दर्द होता है, ठीक है, और ब्रेन को भी यह प्रभावित करता है। तो रूमेटिक फीवर बहुत खतरनाक होता है। रूमेटिक फीवर से व्यक्ति का हार्ट में भी इन्फ्लामेशन हो जाता है, हार्ट में भी प्रॉब्लम आता है। तो ये चीज़ें और इसी के कारण रूमेटिक फीवर के कारण ही व्यक्ति में रूमेटिक हार्ट डिजीज भी आता है, जिसको आर एच डी कहते हैं, ठीक है ना। तो ये याद रखने को, तो इसलिए सभी सही हो जाएगा रूमेटिक फीवर से प्रभावित में। चौदह बहुत अच्छा प्रश्न है यहाँ पे, स्वाइन फ्लू का कारण क्या है। तो स्वाइन फ्लू का कारण जो होता है रोटा वायरस नहीं होगा, N one H one virus भी नहीं होगा और फ्लू वायरस ए भी नहीं होगा। तो इसका राइट आंसर होगा H one N one virus, ठीक है ना। H one N one virus जो होता है यह स्वाइन फ्लू का कारण बनता है, ठीक है, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। पंद्रह है, कहता है Lund and Browder, Lund and Browder chart का प्रयोग किस मरीज के असेसमेंट यानी आकलन हेतु किया जाता है। लुंड एंड जो ब्राउडर होता है यह एक चार्ट है और इन चार्ट के जरिए किन मरीजों का आकलन किया जाता है, बर्न वाले मरीज का, ग्लूकोमा वाले का, पॉइजन वाले का, अनकॉन्शियस का। तो जो बर्न पेशेंट होते हैं ना, जले हुए मरीज, उनके लिए लुंड एंड ब्राउडर जो होते हैं चार्ट, उसके द्वारा इस मरीज का आकलन किया जाता है। अनकॉन्शियस जो मरीज होता है जिसको बेहोशी हालात में कहते हैं, पॉइजनिंग वाले मरीज होता है जो पॉइजन लिया रहता है, ग्लूकोमा होता है जो आंखों में प्रेशर बढ़ने से होता है, आईओपी बढ़ने से, ठीक है ना। तो ये चीज़ें याद रखिएगा। सोलह है, बहुत अच्छा प्रश्न है, ब्रेकी थेरेपी क्या है। आप लोगों को मैं पहले भी रेडिएशन थेरेपी पढ़ाए थे, तो वहाँ पे ब्रेकी थेरेपी आप लोगों को पढ़ाए थे। ब्रेकी थेरेपी एक रेडिएशन थेरेपी का टाइप्स है, ठीक है। टाइप ऑफ सर्जरी नहीं होगा, टाइप ऑफ कीमोथेरेपी नहीं होगा, कॉस्मेटिक थेरेपी नहीं होगा। तो रेडिएशन थेरेपी का प्रकार है ब्रेकी थेरेपी, याद रखने को, ठीक है। सत्रह है, कहता है डिप्थीरिया के प्रति संवेदनशीलता जानने हेतु किया जाने वाला टेस्ट कौन सा है। डिप्थीरिया एक संक्रामक रोग हो-, रोग होता है, इसके लिए डीपीटी जो है टीका भी लगता है, डिप्थीरिया पर्टुसिस टिटनेस, ठीक है। डीपीटी एक सम्मिलित टीकाकरण समायोजन है, ठीक है। अब इसमें डिप्थीरिया आता है, अब डिप्थीरिया को जानना है, डिप्थीरिया का पता लगाना है, तो इसके लिए सिक टेस्ट जो होता है काफ़ी महत्वपूर्ण होता है डिप्थीरिया के लिए। तो option number B right answer होगा। आगे चलिए, ठीक है ना। अठारह नंबर है, कहता है हॉजकिंस डिजीज निम्न तंत्र को प्रभावित करती है। अब आपको पता होना चाहिए हॉजकिंस डिजीज जो होता है यह हमारे इम्यूनिटी जो सिस्टम होता है ना, इम्यूनिटी सिस्टम को प्रभावित करता है, और इम्यूनिटी सिस्टम हमारा लिम्फेटिक सिस्टम से रिलेटेड है, तो इसलिए हॉजकिन डिजीज ये होता है। हॉजकिन डिजीज कैंसर का एक लक्षण होता है जिसमें पेशेंट के इम्यूनिटी जो सिस्टम होता है उसमें कैंसर हो जाता है, यानी लिम्फेटिक कैंसर भी उसको कहते हैं, ठीक है ना। उन्नीस है, निम्न में से साइकोटिक विकार है। साइकोटिक मतलब मानसिक विकार कौन है?
तो देखिए मानसिक साइकोटिक, अब हम लोग को पता है एक होता है न्यूरोटिक, ठीक है ना, एक क्या होता है हमारा न्यूरोटिक, एक होता है न्यूरोटिक और एक होता है हमारा साइकोटिक, समझ गए। न्यूरोटिक होता है जो दिमाग में संक्रमण से, चोट से, ठीक है ना, अन्य कारणों से शरीर मानसिक रूप से व्यक्ति जो है काम करने में गड़बड़ी होने लगता है, तो वो न्यूरोटिक होता है। साइकोटिक जो होता है वह व्यक्ति के हो सकता है उसके मतलब क्रोमोसोनल भी हो जाए, अनुवांशिक भी हो जाए, ठीक है, या पुराने किसी इमोशनल के कारण, मतलब कोई भी हिस्ट्री के कारण जो है साइकोटिक होता है, जिसको पूर्ण रूप से पागलपन कहते हैं, जिसमें व्यक्ति का व्यवहार परिवर्तन हो जाता है, अलर बलर बोलेगा, बहुत ज़्यादा खतरनाक हो जाएगा, तो वह साइकोटिक होता है। तो साइकोटिक में यह में से देख लीजिए एस्किजोफ्रेनिया, ठीक है ना, एस्किजोफ्रेनिया जो है यह एक साइकोटिक डिजीज है। बाकी हिस्टीरिया और एंजाइटी जो होता है यह न्यूरोटिक प्रकार का होता है, तो ये समझ लीजिए। आगे चलिए, बीस नंबर है, निम्न में से कौन सा निद्रा विकार का उदाहरण है? मतलब नींद से, नींद वाली समस्या इनमें से यह भी नींद का समस्या है, हाइपरसोमनिया यह भी नींद का समस्या है, हाइपर मतलब अधिक होता है, नींद का अधिक आना हाइपरसोमनिया, सोमनाबुलिज्म मतलब नींद में चलना, यह भी जो है नींद का ही समस्या है, इसलिए सभी के सभी राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। ओके, ठीक है, हम विदा लेते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।